नमस्कार, मैं हूं MEHAK SHARMA और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं Haryana के karnal से। दोस्तों, बहुत बार हम अपने घरों में देखते हैं कि हम अपने घरों के छोटे बच्चों को एंड्रॉयड फ़ोन, स्मार्टफोन चलाने की इजाज़त दे देते हैं, क्योंकि आजकल की मैं बात करूं तो कोरोना काल में जिस तरीके से क्लासेस नहीं लग रही थी, फिजिकल क्लासेस नहीं लग रही थी, तो ऑनलाइन क्लासेस लग रही थी, जिस वजह से बच्चों के हाथों में स्मार्टफोन आए और घंटों घंटों वो स्मार्टफोन में ऑनलाइन क्लासेस लेते नज़र आए। लेकिन क्या हो अगर उन बच्चों का जो क्लासेस ना लें बल्कि फ़ोन को मोबाइल गेम्स के लिए यूज़ करें, मोबाइल गेम्स ऐप के लिए यूज़ करें। और ऐसे बहुत सारे मोबाइल गेम्स हैं, ऐसे ऐप हैं जिनकी वजह से बच्चे डिस्ट्रैक्ट होते हैं, ना सिर्फ अपनी पढ़ाई से बल्कि अपनी बचपने से भी, अपनी ज़िंदगी से भी, क्योंकि ऐसी गेम्स उनके दिमाग पर इस कदर हावी हो जाती हैं कि उनकी सोचने समझने की क्षमता ही ख़त्म हो जाती है। जिनमें से एक गेम इंडिया में आई थी PUBG नाम से, आप सबने वो गेम खेली भी होगी, उस गेम के बारे में जानते भी होंगे, और अगर आपने नहीं खेली होगी तो आपके बच्चों ने ज़रूर खेली होगी, क्योंकि उस समय लाखों का आंकड़ा था जो उस गेम को खेलता था, उस गेम को एंजॉय करता था। लेकिन बहुत सारे मामले हमने ऐसे देखे थे कि PUBG खेलते खेलते ही लोग सुसाइड तक करने को मजबूर हो गए थे, क्योंकि ऐसा इस वजह से हुआ था क्योंकि वो गेम लोगों के दिमाग पर इस कदर हावी हो गई थी कि उसको, उन लोगों को उस गेम के अलावा कुछ और सूझता ही नहीं था। लेकिन मैं आपको सबसे बड़ी एक जानकारी ये देना चाहूँगी कि इंडिया में फ़िलहाल PUBG बैन हो चुका है, लेकिन PUBG जैसे ही और बहुत सारे गेम्स हैं जो आज भी हमारे देश में खेले जाते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है, एक दिल दहलाने वाला मामला सामने आया है, क्योंकि वो मामला 12 साल के बच्चे से जुड़ा हुआ है जिसने गेम के चक्कर में गेम के चक्कर में अपने ही कज़न ब्रदर को, अपने ही आ, भाई को गला घोट कर मार दिया, मौत के घाट उतार दिया और अपने चाचा से ही 5 लाख की फिरौती मांगी उस बच्चे के बदले जिसको वो पहले ही मारकर जमीन में अपने ही गांव के पास दबा चुका था। ये मामला शुरू होता है सेवन्थ क्लास के एक बच्चे से जिसके हाथ में उसकी माँ का फ़ोन आता है, क्योंकि पढ़ाई के बदले वो उस फ़ोन में गेम खेलने लगता है। जैसे ही माँ का फ़ोन फ्री होता है, जैसे ही माँ अपने फ़ोन को छोड़ती थी, वो बच्चा जिसका नाम किशोर बताया जा रहा है, जो कि 12 साल का है, 7वीं कक्षा में वो पढ़ता था, लेकिन पढ़ाई के बदले वो अपना सारा का सारा टाइम लगाता था मोबाइल गेम पर, PUBG जैसी गेम पर। और किस कदर वो उस गेम की लत में इस कदर फंस गया कि उसने अपने ही भाई की भाई को मौत के घाट उतार दिया और उसके बाद अपने ही चाचा से फिरौती मांगी। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, दरअसल ये मामला हमारे देश के राजस्थान से है। राजस्थान के नागौर जिले के एक गांव से बताया जा रहा है जहां पर 12 साल का बच्चा जो कि 8 दिसंबर को अपने घर से सुबह 9 बजे चला जाता है, गायब हो जाता है अपनी मां का स्मार्टफोन और घर से 700 रुपये लेकर। वो क्यों गायब हो जाता है इस बारे में परिवार वालों को 8 दिसंबर को कोई जानकारी नहीं होती। सबसे पहले जो घर वाले होते हैं यानी कि किशोर के माँ-बाप, उसके चाचा, उसके तमाम रिश्तेदार, वो उसको हर जगह, हर रिश्तेदार, हर उसके दोस्त के घर ढूंढने जाते हैं, लेकिन किशोर का कुछ अता पता नहीं चलता। और अगले ही दिन यानी कि बृहस्पतिवार को, थर्सडे को वो आ, थाने में जाकर रिपोर्ट दर्ज करवाते हैं गुमशुदगी की, किशोर की कि किशोर नहीं मिल रहा है और उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाते हैं ताकि पुलिस जल्द से जल्द कोई कार्रवाई करे और जल्द किशोर को ढूंढा जा सके कि आखिर किशोर चला कहाँ गया अपनी ही माँ का फ़ोन लेकर, क्योंकि घर में माँ का फ़ोन भी नहीं था और सात सौ रुपये भी नहीं थे। उसके बाद पुलिस अपनी कार्रवाई करती है, किशोर को ढूंढने की कोशिश करती है, लेकिन इसी बीच एक बड़ा मामला सामने आता है। वो मामला ये होता है कि 8 दिसंबर को जैसे ही किशोर अपने घर से लापता हो जाता है, उसके बाद वो पहले ही वो पहले ही अपने भाई को मार चुका होता है, उसको अपने ही गांव के पास एक नाले के पास मिट्टी में नीचे दबा चुका होता है और उसके बाद अपने ही चाचा से पैसे के लिए 5 लाख की फिरौती मांगता है और वो फिरौती मांगने के लिए जो नंबर इस्तेमाल किया जाता है वो चूक जाता है, क्योंकि वो है तो एक मासूम सा बच्चा ही, 12 साल का वो बच्चा था। और पुलिस जब कार्रवाई करती है, जब उसके चाचा के पास से पता लगता है, क्योंकि उसके चाचा का बच्चा भी गायब होता है, क्योंकि वो बच्चा गायब किशोर नहीं किया होता, जिसका नाम प्रवीण बताया जा रहा है, उस बच्चे को ढूंढने के लिए भी जब पुलिस कार्रवाई करती है, फिरौती का नंबर चेक करती है, तो पता लगता है जो इंटरनेट सोर्सेज उस नंबर में इस्तेमाल किए गए हैं वो इंटरनेट सोर्सेज भी उसी के घर के हैं, यानी कि किशोर के घर के हैं, जिसके बाद पुलिस का शक और मजबूत हो जाता है कि आखिर दोनों बच्चे एक साथ कहाँ गायब हो गए। जिसके बाद किशोर को ढूंढ लिया जाता है और किशोर से जब पूछताछ पुलिस करती है तो उसके बाद किशोर इस बात को कबूल लेता है कि मैंने ही अपने भाई को मारा था क्योंकि मुझे पैसों की ज़रूरत थी, मुझे वो गेम खेलनी थी। यानी कि आप यहाँ से ये समझ कर देखिए कि एक ऐसी वारदात जिसमें किशोर ने अपने भाई प्रवीण का गला दबाकर उसकी हत्या कर दी, उसके बाद उसको मिट्टी में दबा दिया और अपने ही चाचा से 5 लाख की फिरौती मांगी क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ PUBG गेम खेलना चाहता था। हमने ऐसे बहुत से मामले देखे हैं दोस्तों, लेकिन उन मामलों में लोग बालिग होते हैं, 18 साल से ऊपर होते हैं, लेकिन यहाँ पर एक हैरान कर देने वाला मामला इस वजह से क्योंकि 12 साल का ये बच्चा था। मैं आपको बताना चाहूँगी, बहुत लोगों के मन में ये सवाल होगा कि इंडिया में तो PUBG बैन है, तो जो किशोर है वो PUBG खेलता कैसे था। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि वीपीएन वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क को चेंज कर कर जो PUBG का इंटरनेशनल वर्जन है उसको उसने डाउनलोड कर लिया किसी तरीके से। 12 साल का था, लेकिन यूट्यूब से हो सकता है उसने सीखा हो, अपने दोस्तों से पूछा हो कि किस तरीके से मैं PUBG बैन होने के बाद भी इंडिया में चला सकता हूँ। उसने PUBG वो डाउनलोड किया और इस कदर PUBG का वो फ़ैन हो गया या फिर उसकी लत लग गई कि उसको पैसों की ज़रूरत आन पड़ी, क्योंकि हमने PUBG गेम में देखा है जब आपकी कुछ चीज़ें जो उसमें इस्तेमाल की जाती हैं। हालांकि मैंने PUBG कभी नहीं खेली तो मुझे उसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन जिन लोगों ने PUBG खेली है उनको पता है कि कहाँ पर पैसे की ज़रूरत पड़ती है, कब पैसे की ज़रूरत पड़ती है। और वो 12 साल का बच्चा था, उसके पास पैसे नहीं थे। लेकिन मैं आपको बता देना चाहूँगी, जो हमारा पार्लियामेंट्री सिस्टम है, पूरा पार्लियामेंट्री कमेटी है, उन्होंने सरकार के आगे आ, ये बात रखी थी, ये रिकमेंडेशन रखी थी कि हमें इंडिया में वीपीएन को बैन कर देना चाहिए, क्योंकि इससे बहुत सारे हादसे देखने को मिल सकते हैं। जो युवा बच्चे हैं, जो छोटे बच्चे भी हैं, वो भी आ, लत आ, लग रही है उनको गेम्स की, और साइबर क्राइम बहुत ज़्यादा बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। इस वजह से वीपीएन को इंडिया में बैन कर देना बैन कर देना चाहिए। लेकिन अपने आप में एक हैरान कर देने वाला मामला राजस्थान से देखने को मिला है, जहां पर एक बच्चे ने किस तरीके से अपने ही भाई की गला दबाकर हत्या कर डाली। आप सभी लोगों से यही अपील रहेगी कि जो भी लोग इस खबर को, इस वीडियो को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ ज़रूर शेयर करें। और आप सभी से एक रिक्वेस्ट भी रहेगी, आप सभी को एक सजेशन भी रहेगा कि अपने बच्चों को जब आप फ़ोन देते हैं, जो आपके छोटे बच्चे हैं घर में, तो ध्यान ज़रूर रखिएगा कि वो फ़ोन में कहीं कोई गेम तो नहीं खेल रहे। थोड़ी बहुत गेम खेलना हर किसी को पसंद होता है, लेकिन किसी गेम की लत लगा लेना वो घातक साबित हो सकता है। आप सभी लोगों से अपील, इस वीडियो को देखिए और इसे शेयर ज़रूर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं MEHAK SHARMA, Haryana के Karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।